पब्लिक टीवी आपकी आवाद तीन तलाग पास होना ज़रूरी है इससे हमारी बेटियां बड़ी खुश होंगी और उन्हें खुश होना चाहिए क्योंकि आज बर्सों से साथ रहते रहते किसी कारण बस अगर बिवाद हो जाता है और गुस्से में व्यक्ति गलत फैंजला करके तलाग दे देता है लेकिन जब उसका गुस्सा शांत होता है तो वो पस्ता आता है इस से हमारी बेटियों के मन में दुलहनों के मन में एक असरुक्षा की भावना बनी रहती है आज वो भावना दूर हो जाएगी परिवार और ज़्यादा खुशाल हो जाएगी इसका फायदा हमारे यां मौलाना मुला उठाते हैं जो अनुचित है इस से उनको सुरक्षा मिलेगी और हमारे देश का बिकास ज़्यादा होगा जिन परिस्तितियों में ये कानून बने थे वो भावत पुरानी परिस्तितिया थी उस वकट के उस हिसाफ से हमारे बैदर्गों ने जो बनाई थी वो उचित थी आज परिस्तितिय बदल नहीं है आज हम अपने गिनतों के इसाफ से नहीं चल लए तो ये भी ज़रूरी नहीं है कि हम इन चीजों को माने इन चीजों को मानने से हम पीशे जा रहे हमारा विकास नहीं हो रहा है आज अगर परिवार में दो पईये हैं पती और पतनी अगर उन में से कोई भी पईया नया पुराना हो जाता है तो वो साथ नहीं चल पाता और परिवार बिखर जाता है तो मैं अपने सबी भाईयों से यही कहूंगा कि यह एक खुशाली होगी हमारे परिवारों के लिए और शाद अल्ला हम से खुश है जो इसको पर मदद कर रहा है और हम लोग विकास भी करेंगे और खुश भी रहेंगे मेरा निवेदर है भागवान और अल्ला से इसको वो कामियाब करें और हम इस सब से निकल के विकास की ओर बढ़ है जैहिंद जैवार